पुरानी पेंशन के लिए राष्ट्रपति, पीएम व सीएम को भेजेंगे ईमेल। राज्य के सभी स्तर के सरकारी कर्मी पुरानी पेंशन योजना को फिर से लागू करने के लिए देश के राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री और राज्य वित्त मंत्री राज्य के सभी स्तर के सरकारी कर्मी पुरानी पेंशन योजना को फिर से लागू करने के लिए देश के राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री और राज्य वित्त मंत्री को ईमेल करेंगे। ईमेल संदेश के माध्यम से सभी कर्मी सभी माननीयों से अनुरोध करेंगे कि पुरानी पेंशन योजना को फिर लागू करने को लेकर लगातार जारी उनकी मांग पर विचार किया जाए और जल्द से जल्द लागू किया जाए। National movement for old pension scheme NIOPS की बिहार इकाई की तरफ से रविवार को हुई एक ऑनलाइन बैठक में यह निर्णय लिया गया। इसमें प्रदेश के अलग अलग स्थानों से बड़ी संख्या में सरकारी कर्मियों ने हिस्सा लिया। यह जानकारी NIOPS के प्रदेश अध्यक्ष वरुण पांडे ने विज्ञप्ति जारी कर दी है। उन्होंने बताया कि इस अभियान में हजारों की संख्या में सरकारी कर्मियों के ईमेल भेजने की योजना है। इस बैठक में प्रदेश अध्यक्ष ने कहा कि प्रत्येक जिला स्तर पर संगठन के जिला कार्यकारिणी में भी एक बैठक होगी और इस अभियान का व्यापक प्रचार प्रसार किया जाएगा। इसमें उपाध्यक्ष संजीव तिवारी, शशिकांत शशि समेत अन्य जुड़े हुए थे। ओल्ड पेंशन स्कीम लागू करने की क्यों हो रही मांग, आम लोगों का कितना फायदा? साल 2004 में ओल्ड पेंशन स्कीम बंद कर दी गई थी। उसके बाद सरकार ने नई पेंशन स्कीम चालू की थी। देश में कई नेताओं द्वारा राज्यों में ओल्ड पेंशन स्कीम लागू करने की बात कही है। भारत में एक लंबे समय से ओल्ड पेंशन स्कीम को दोबारा से शुरू करने को लेकर काफी मांग उठ रही है। साल 2004 में ओल्ड पेंशन स्कीम बंद कर दी गई थी। उसके बाद सरकार ने नई पेंशन स्कीम चालू की थी। देश में कई नेताओं द्वारा राज्यों में ओल्ड पेंशन स्कीम लागू करने की बात कही है। पंजाब और हिमाचल प्रदेश जैसे राज्यों में यह ओल्ड पेंशन स्कीम फिर से लागू भी की जा चुकी है। लेकिन क्या है माजरा, क्यों पुरानी पेंशन स्कीम को दोबारा से बहाल करने की मांग की जा रही है? इससे आम आदमी को क्या फायदा होगा? आइए जानते हैं।